सभी भाइयों बहनों के आपके अपने चैनल Yct Books में एक बार फिर से स्वागत है। प्लीज़ जो लोग अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हों जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे, उसके बगल में बेल आइकन को भी दबा देंगे जिससे कि नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहुंचता रहेगा। देखिए मैं बता दूं कि आप लोगों के लिए RRB HISTORY की अब मैं MOCK TEST करा रहा हूं जी, स्पेशली रूप से NTPC और GROUP-D, किसमें NTPC में और GROUP-D में पूछे हुए क्वेश्चनों का समूह है। तो प्लीज़ आप लोग इस सीरीज़ को जरूर कंटिन्यू देखा कीजिए। हालांकि मैं बता दूं कि आप लोगों के लिए 1000 क्वेश्चन की सीरीज में हिस्ट्री के पहले लेके चल रहा था, जिसमें से करीब करीब मैं लगभग 500 क्वेश्चनों को करा चुका था। उसका 500 जो था उसको मैं बाद में करा दूंगा आप लोगों की, वो ऑल एग्जाम के लिए थे। ये भी आप लोगों के लिए ऑल एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि कोई सब्जेक्ट किसी के लिए नहीं होता है कि कोई क्वेश्चन किसी के लिए नहीं फिक्स होता है कि यही एग्जाम में इस क्वेश्चन को पूछा जाएगा। हालांकि इस मैं इस वीडियो में स्पेशली रूप से आरआरबी जो NTPC और GROUP-D और JE और ALP, ये चारों चीज़ों में पूछे हुए क्वेश्चन जो हैं, इस क्वेश्चन को मैं इसमें कवर किया हूं। तो प्लीज़ इसके मैं दो वीडियोज़ अपलोड कर चुका हूं ऑलरेडी, आप लोग इसको प्लेलिस्ट से आसानी से जाके देख सकते हैं। और मैं इसका तीसरा पार्ट MOCK TEST है, ये आप लोगों के MOCK TEST के रूप में रहता है, मैं इसका पूरा डिटेल के साथ आंसर देता हूँ, ठीक है। ये MOCK TEST थर्ड है, तो प्लीज़ आप लोग डेली कंटिन्यूस वीडियोज़ को देखा कीजिए। तो चलिए मैं देर ना करते हुए स्टार्ट करता हूँ। पहला क्वेश्चन देखिए क्या दिया हुआ, जातक कथाओं में, जातक कथाओं में जन्म के पूर्व जीवन का वर्णन मिलता है। पूछ रहा है कि जातक कथाओं में किसके जन्म के जन्म और उनके पूर्व का जीवन का वर्णन मिलता है। तो इसका राइट आंसर क्या दिया हुआ है, ए हो जाएगा। क्या हुआ है, बुद्ध दिया हुआ है। आइए डिटेल देख लेते हैं क्या दिया हुआ है। जातक कथा भगवान बुद्ध के पूर्व जन्मों की कहानियां हैं। याद रख लीजिए, पूछा जा सकता है कि जातक कथाओं में किसका पूर्व जन्म की कहानियां बताई गई है, तो भगवान बुद्ध की पूर्व जन्म की कहानियां बताई गई है, जिनमें बौद्ध धर्म और सभी मंत्रों को संरक्षित किया गया है। ये जातक कथाएं सूत पिटक में वर्णित है। पूछा जा सकता है कि जातक कथाएं किसमें वर्णित है, तो सूत पिटक में वर्णित है। यह कथाएं व्यक्ति को नैतिकता, सत्य, धर्म और प्रेमचार तथा भाई के संदेश देता है। चलते हैं हम अगले नंबर क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 45 क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 45 कह रहा है जैन धर्म और बौद्ध धर्म के उदय में भारत में ईसा पूर्व किस शताब्दी में पूछ रहा है, कौन सी शताब्दी में धार्मिक अशांति देखी गई थी। आइए हम इसका डिटेल देखते हैं। इसका डिटेल क्या दिया हुआ है, इसका डिटेल दिया हुआ है छठवीं शताब्दी में ईसा पूर्व, छठवीं शताब्दी की बात कर रहा है। जैन धर्म और बौद्ध धर्म के उदय में भारत की जो छठवीं शताब्दी पूर्व में धार्मिक अशांति देखी गई थी। इसका हम डिटेल देख लेते हैं थोड़ा सा। क्या दिए, छठी शताब्दी ईसा पूर्व के काल में कई मामलों को संक्रांति काल भी कहा जाता है, संक्रांति काल भी जाता है। देखिए मैं बता दूं कि आप लोगों को डिटेल जो है मैं आप लोगों को थोड़ी तेजी में बताऊंगा, क्वेश्चन का भी थोड़ा सा स्पीड लेकर चलूंगा, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को मैं छोटे समय में कवर कर सकूँ, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस हो चुकी है। देखिए ये भी RRB GROUP-D में पूछा हुआ क्वेश्चन है। मैं ये भी चीज़ बता दूँ आप लोगों के लिए कि जो भी क्वेश्चंस हैं आप लोगों को इसकी डिटेल आप लोगों की देखनी होगी तो आप लोग वीडियोस को पॉज करके भी आप लोग इसके डिटेल्स देख सकते हैं, ठीक है। चलते हैं हम अगले नंबर क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 45 क्या कह रहा है, पूछा हुआ क्वेश्चन है गौतम बुद्ध की माँ का नाम क्या था। मैंने कल पिता का नाम बताया था, पिता का नाम क्या बताया था आप लोगों को पता होगा।
बताइए शुद्धोधन इनके पिता का नाम था, ठीक है। अच्छा, इनकी माता का नाम पूछा जा सकता है, तो इनकी माता का नाम जो था क्या था, ये था माया। इनकी माता का नाम जो था माया था, ठीक है। गौतम बुद्ध की माता का नाम माया देवी, जो कि एक कोलीय गणराज्य की राजकुमारी थी। इनका विवाह शाक्य कुल के मुखिया शुद्धोधन के साथ हुआ था। बुद्ध का जन्म सात दिन पश्चात ही इनका निधन हो गया था। याद रखिएगा, ये भी पूछा जाता है, आप लोगों को पता भी होगा कि बुद्ध का जो जन्म हुआ था उनके सात दिन पश्चात ही इनकी माता का मृत्यु हो गया था। इनकी मृत्यु के बाद प्रजापति गौतम ने बुद्ध को पालन पोषण किया। ये भी पूछा हुआ क्वेश्चन है, ये भी एसएससी में पूछा हुआ क्वेश्चन है और ग्रुप डी में भी ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है। पूछा जा रहा है कि इस, इनकी मृत्यु जो थी प्रजापति गौतम कि बुद्ध को किसके द्वारा पाला गया था, तो प्रजापति गौतम के द्वारा बुद्ध को पाला गया था। चलते हम अगले नंबर क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 47 क्या कह रहा है, बौद्ध धर्म में दिए गए आचार के नियम और पंचशील सिद्धांतों के नाम से जाने जाते हैं। देखिए मैं क्वेश्चन करा चुका हूं, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोगों को देखिए, इसमें चार चीज दिया गया, यहाँ पे दिया गया अष्टांगिक मार्ग भी दिया गया और समष्टांगिक मार्ग भी दिया गया, पंचमिक मार्ग भी दिया गया। हालांकि ये सब चीज़ों को द्वारा सभी चीज़ों के बारे में बताया गया। मैं बात कर लेता हूँ, देखिए बौद्ध धर्म के दिए गए आचार व नियम और पंचशील सिद्धांतों के नाम से जाना जाता है। तो देखिए मैं डिटेल इसका देख लेता हूँ, क्या दिया हुआ है डिटेल। देखिए बौद्ध धर्म में भगवान बुद्ध के अष्टांगिक मार्ग का उपदेश दिया गया है, स्पेशली रूप से सी आप लोग देख रहे हैं। बौद्ध धर्म में अनुयायी इन्हीं मार्गों को चलकर मोक्ष को प्राप्त करते थे, लेकिन इसके बाद भी कई चीज़ों के बारे में बताया गया था। सम्यक दृष्टि के बारे में बताया गया था, सम्यक संकल्प, सम्यक वाणी, सम्यक क्रमांक, सम्यक आजीविका, सम्यक व्यायाम और सम्यक स्मृति और सम्यक समाधि। कल भी मैंने इसके बारे में डिटेल्स आप लोगों को बताया था। तो चलते हैं हम लोग अगले नंबर क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 48 क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 48 कह रहा है कि वास्तुकला में मुख्य रूप से चैत्य, विहार, स्तूप व स्तंभ होते थे। पूछ रहा है कि कौन से, मौर्य, बौद्ध, हिंदू, मुगल, किसके वास्तुकला में मुख्य रूप से चैत्य, विहार, स्तूप व स्तंभ हुआ करते थे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एएलपी में पूछा हुआ क्वेश्चन है। आप लोग जानते हैं कि एएलपी की कट ऑफ इतने मतलब माइनर मतलब गई थी कि आप लोगों को एक नंबर में लगभग लगभग कितने रैंकिंग आ गए थे। मतलब हम बात कर रहे हैं कि एक नंबर के अंदर हजारों हजारों रैंकिंग देखने को हमको मिली थी, ठीक है। तो सोच लीजिए एक क्वेश्चन से आप लोगों को पेपर में सिलेक्शन दिला सकता है और एक क्वेश्चन आप लोगों को पेपर से बाहर कर सकता है। तो क्या दिया हुआ है, R R P, R R B A L P अर्थात टेक्नीशियन में ये पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन दिया हुआ है, आइए हम देख लेते हैं। इसका जो क्वेश्चन दिया हुआ है, बौद्ध धर्म के धार्मिक वास्तुकला भारतीय उपमहाद्वीप में विकसित हुई। शुरुआती बौद्ध धर्म के धार्मिक वास्तुकला से निम्न प्रकार से ढांचे हुए थे: मठ, विहार, आस्तोष, अवशेष, स्तूप एवं मंदिर की प्रार्थना कक्ष। ये भी इंपॉर्टेंट बन सकता है, यहाँ पर पॉइंट देख लीजिए। बिहार को हम उस समय क्या कहते थे, मठ कहा करते थे। अवशेष को क्या कहते थे हम, स्तूप कहा करते थे। और बात करते हैं कि मंदिर या प्रार्थना कक्ष को क्या कहते थे, तो हम चैत्य कहा करते थे। ये इंपॉर्टेंट है और इस तरह के क्वेश्चन आप लोगों को पूछे जाते हैं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बौद्ध हो जाएगा। चलते हैं हम लोग अगले नंबर क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 49 क्या कह रहा है, दे रहा है बौद्ध तीर्थस्थान दांत का मंदिर यहाँ स्थित है। पूछ रहा है कि दांत का मंदिर कहाँ पे स्थित है, मलेशिया में है, श्रीलंका में है, नेपाल में है, चीन में है। देखिए मैंने कल ही एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए बताया था कि बौद्ध से ज़्यादा चीज़ें अगर आपको देखने को चा-, चाहिए तो आप सबसे ज़्यादा चले जाइए भूटान में चले जाइए, वहाँ पे सबसे ज़्यादा चीज़ें आपको देखने को मिलेंगे। और उसके बाद से अगर आप देखना चाहते हैं तो आप श्रीलंका में भी देख सकते हैं, चीन में भी देख सकते हैं, नेपाल में भी देख सकते हैं, इंडोनेशिया में भी देख सकते हैं। तो आप लोगों को ये सब जगहों पे भी बहुत काफ़ी ज़्यादा प्रचार प्रसार देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। हालांकि इंडिया में भी इसका है, लेकिन ये एक परसेंट से भी कम है, ठीक है। तो चलिए हम चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन पे। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, श्रीलंका। श्रीलंका में हमें दांत का मंदिर देखने को मिलता है। चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी क्या कह रहा है? बौद्ध संरचना धम धमेक सूप, ठीक है ना, धमक सूप इसको भी कहते हैं, धमेक हिंदी में लिखा हुआ धमेक सूप, सूप तो पूछ रहा है, ठीक है ना, कहाँ स्थित है, कहाँ पर है, पूछा रहा है कि सारनाथ में है, सांची में है, कोणार्क में है, महाबलीपुरम में है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए ये भी आरआरबी एनटीपीसी में पूछा हुआ क्वेश्चन है 2016 में। आप लोगों को पता होगा कि 2016 की जो पेपर हुआ था इसमें काफी टफ क्वेश्चन पेपर आप लोग देखेंगे इसका। अगर आप लोग पेपर उठाकर देखिएगा, मैं हिस्ट्री की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं पूरी चीज़ की बात कर रहा हूँ। आप लोग चाहें किसी सब्जेक्ट की बात कीजिए और चाहे जीएस के किसी पैटर्न को बात कीजिए, क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा टफ था इसमें, ठीक है। और हो सके तो इस बार और भी ज़्यादा टफ कर दे, इसलिए कि इस बार लड़कों की संख्या पिछली बार से भी ज़्यादा है, तो प्लीज़ आप लोग ध्यान दीजिएगा। चलते हैं हम लोग अगले नंबर क्वेश्चन पे। अगला इसका राइट आंसर क्या था? सॉरी, इसका राइट आंसर मैं बता दूं, इसका राइट आंसर था सारनाथ। धमेक स्तूप कहाँ पे है? बौद्ध संरचना धमेक स्तूप का बृहद स्तूप है जो कि सारनाथ में स्थित है। इस, अच्छा, मैं सारनाथ के बारे में एक चीज़ और भी बताया था, मुंडको उपनिषद से सत्यमेव जयते लिया गया था, ठीक है। और ये सत्यमेव जयते जो हमारा आदर्श वाक्य है कहाँ से लिया गया था? तो ये हम लोगों को पता है कि सारनाथ से स्थित अशोक स्तंभ है, वहां से हमारा लिया गया था। चलते हैं हम लोग अगले नंबर क्वेश्चन पे। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है? बोरोबुंडूर बौद्ध मंदिर कहाँ पे स्थित है? पूछ रहा है बोरोबुंडूर बौद्ध मंदिर कहाँ पे स्थित है? नेपाल में है, श्रीलंका में है, इंडोनेशिया में है, मलेशिया में है। इसका राइट आंसर देख लेते हैं, ये भी आरआरबी एनटीपीसी में पूछा हुआ क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हम देख लेते हैं, सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? इंडोनेशिया में। बोरोबुंडूर बौद्ध मंदिर कहाँ पे स्थित है? वो इंडोनेशिया में स्थित है। चलते हैं हम लोग अगले नंबर क्वेश्चन पे। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, आइए देखते हैं अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। सॉरी, तो दिया है जहां यह मानते हैं कि भगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था, उस स्मारक का नाम बताइए जिसे seat of the holy Buddha के नाम से जाना जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन पूछा हुआ क्वेश्चन है। अब ये देखिए क्वेश्चन मैं बात कर लूँ, ये भी आरआरबी एनटीपीसी में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो देखिए एनटीपीसी का आप लोग लेवल देखेंगे, ग्रुप डी से बात करेंगे और एलपी की बात करेंगे और जेई की बात करेंगे। अगर सबसे ज़्यादा अगर आप देखेंगे ना, तो मैं मैं इसका कंपैरिजन की बात करूंगा तो सबसे ज़्यादा आप लोगों के एनटीपीसी में टफ क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। उसके बाद एलपी मिले थे, उसके बाद ग्रुप डी में, और जेई में आप लोगों को मॉडरेट क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं, दोनों में सिमिलर, उसमें टफ ही क्वेश्चन कभी कभी पूछ दिया जाता है, कभी कभी आसान भी। इसलिए कि जे जेई में होता है कि एक नॉन टेक्निकल के लड़के स्पेशली रूप से उसमें इन्वॉल्व होते हैं, सॉरी टेक्निकल के लड़के इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। इसकी वजह से नॉन टेक्निकल के लड़कों के लिए थोड़ा सा बोझ कम हो, इसकी वजह से ऐसा क्वेश्चन कम डाला जाता है, थोड़ा सा जो टफ क्वेश्चन होता है। इसका राइट आंसर क्या दिया हुआ है? ए दिया हुआ है। धमेक सूप जो है सारनाथ में, मैंने अभी पीछे बताया कि क्या कहा जाता है अभी, तो seat of the holy Buddha के नाम से भी इसे जाना जाता है। धमेक स्तूप सारनाथ में जो है इसे seat of the holy Buddha के नाम से भी जानते हैं। देखिए ये क्वेश्चन आप लोगों को जनरली कहीं देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन आप लोगों को पेपर में देखने को मिल सकते हैं, तो प्लीज आप लोग इस तरह के क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा। चलते हैं हम लोग अगले नंबर क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 53 क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है निम्नलिखित में से बौद्ध निम्नलिखित में से कौन सा एक बुद्ध का शिक्षाओं का संग्रह था? देखिए इसका राइट आंसर आइए देख लेते हैं। क्या दिया हुआ है? डी दिया हुआ है। त्रिपिटक। त्रिपिटक जो था बुद्ध का शिक्षाओं का संग्रह था। मैंने बताया था त्रिपिटक के बारे में कौन कौन से पिटक पिटक थे, तो आइए देख लेते हैं। पिटक का मैंने बताया था इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब टोकरी होता है पिटक। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, त्रिपिटक। बिना पिटक, सुत्त पिटक व अभिधम्म पिटक जो है वो बुद्ध की शिक्षाओं के संग्रह का उल्लेख है। चलते हैं हम लोग अगले नंबर क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर फिफ्टी कह रहा है भारत की एक धर्म जीरो जोरोस्ट्रियन मुख्य रूप से किस राज्य में पाए जाते हैं? महाराष्ट्र में पाए जाते हैं, हरियाणा में पाए जाते हैं, बिहार में पाए जाते हैं, केरल में पाए जाते हैं। आइए इसका राइट आंसर हम लोग देख लेते हैं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर जो हो जाएगा ए हो जाएगा, अर्थात महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र में जोरोस्ट्रियन मुख्य रूप से किस राज्य में पाए जाते हैं? जोरोस्ट्रियन जो है वो कहाँ पे? महाराष्ट्र में पाए जाते हैं। अच्छा, हम इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। जोरोस्ट्रियन अर्थात हम पारसी की बात कर रहे हैं। पारसी भी एक प्रकार का धर्म है, को मानने वाली अधिकतम आबादी महाराष्ट्र में निवास करती है। इस धर्म का संस्थापक महात्मा जरथुष्ट्र जरथुष्ट्र थे, जो भारत में पारसी धर्म के नाम से जाने जाते थे। इनको इनसे पारसी धर्म के नाम से भी जाना जाता है, जो कि ईरान के प्राचीन काल में प्रचलित हुई थी। चलते हैं हम लोग अगले नंबर क्वेश्चन पर। अगला नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है नीचे। अच्छा, कुछ लोग सोच रहे होंगे कि मैं आंसर क्यों नहीं दिखाने की कोशिश करता हूं। आप लोगों का आंसर शायद थोड़ी बहुत दिख भी जाती होगी, लेकिन मैं इसलिए सोचता हूं कि आप लोग इसका राइट आंसर पहले कीजिए, मैं उसके बाद इसका राइट आंसर दिखाता हूं, क्योंकि एक मॉक टेस्ट के रूप में रहता है। अगर मैं आप लोगों को पहले ही आंसर दिखा दूंगा तो फिर आप लोग सोचेंगे कि अरे यार तो इसका आंसर यही होगा, तो बुक और इसमें पढ़ाने का मेरा कोई मतलब नहीं रह जाएगा। ठीक है, तो प्लीज प्लीज़ आप लोग थोड़ा सा पहले इसका अपने द्वारा इसको आंसर करने की कोशिश कीजिएगा, उसके बाद जब देखेंगे ना तब आपको लगेगा कि हाँ इस चीज़ के बारे में, उसके बारे में आप लोग अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। ठीक है, तो नीचे दिए गए चार युक्त दिए गए हैं, जिनमें से तीन किसी तरीके से एक समान है और एक युग्म भिन्न है। कौन सा युग्म शेष से भिन्न है? तो आइए इसका राइट आंसर देख लेते हैं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, मंदिर व हिंदू। नीचे दिए गए चार युग्म में दिए गए, इनमें से तीन किसी तरीके से एक समान है और एक युग्म भिन्न है। कौन सा युग्म शेष से भिन्न है? तो मंदिर जो है वो हिंदुओं का वो एक भिन्न माना जाता है। चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 56 क्या कह रहा है? दिया हुआ है जेद अवेस्ता के साथ जुड़ा हुआ है। पूछ रहा है कि जो जेद अवेस्ता है वो किसके साथ जुड़ा हुआ है? पारसी धर्म के साथ जुड़ा हुआ है, सिख धर्म के साथ जुड़ा हुआ है, बौद्ध धर्म के साथ जुड़ा हुआ है, जैन धर्म के साथ जुड़ा हुआ है। आइए हम इसका राइट आंसर देख लेते हैं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर जो है, देखिए अभी किस तरह के हम लोग धर्मों को देखने को मिल रहे हैं। जेद अवस्था जो है पारसी धर्म से जुड़ा हुआ है, अभी मैंने पीछे भी बताया इसके बारे में। पारसी धर्म जो है पैगंबर जरथुष्ट्र जो कि ईरानी थे, इन्हीं के द्वारा किया गया था, विकसित किया गया था। इनकी शिक्षाओं का संकलन जेंद अवस्था नामक ग्रंथ से प्राप्त होता है। चलते हैं हम लोग अगले नंबर क्वेश्चन पे। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया? यहूदी, बहुत ही चर्चित ये शब्द है। यहूदी किस धर्म का पालन करते थे? यहूदी किस धर्म का पालन करते थे? देखिए मैं बात कर रहा था ना अभी देखिए ये जो है जेई में पूछा हुआ क्वेश्चन है, ये मॉडरेट टाइप पे क्वेश्चन है, इसे आप पसंद नहीं कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन जनरली ये चीज़ मतलब क्या कहते हैं, हमारी चलन में है, ये ये चीज़ शब्द हमको चलती है, यहूदी किस धर्म का पालन करते हैं, क्योंकि तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा। यहूदी धर्म जो है, यहूदी एक एक एकेश्वरवादी धर्म है, यहूदी धर्म है जिसका मानना है कि ईश्वर में उपस्थिति का अनुभव मानव गतिविधियों और इंसान के द्वारा होता है, तथा ईश्वर अपना संदेश पैगंबर के माध्यम से, मतलब भगवान जो है पैगंबर के माध्यम के मतलब समझ रहे हैं, मतलब जो हमारे जैसे जैसे हम लोग पंडित से कहते हैं, तो पंडित जाकर उस मंदिर में अगर भगवान से प्रार्थना करेंगे ना, जैसे हम लोग क्या कहते हैं कि मौलवी जो लोग होते हैं उनसे ज़रा हम जाकर अपनी बातों को ख्वाहिशों कहते हैं, या हम लोग जब जाते हैं चर्च में जाते हैं तो फादर से कहते हैं, तो वो हमारे भगवान को इस बातों को प्रेषित करते हैं, तो वही चीज़ बता रहा है, उसी के माध्यम से हम प्रेषित करते हैं, ठीक है, भेजते हैं। यहूदी लोग अब्राहम, इंसाक व जेवक अपना पितामह मूसा और पैगंबर मानते हैं। यहूदी धर्म क्या दिया है, इजराइल व हिब्रू भाषियों का राजधर्म है, ठीक है ना, याद रख लीजिएगा। यहूदी धर्म जो है इजराइल व हिब्रू भाषियों का राजधर्म के रूप में भी जाना जाता है। चलते हैं हम लोग अगले नंबर क्वेश्चन पे। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी क्या दिया हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सा यहूदी धर्म से संबंधित है। अभी मैंने बताया आप लोगों से क्या है, इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, तोरा। नहीं, इसके बारे में मैंने बताया, सॉरी, क्या दिया हुआ, यहूदी धर्म किससे संबंधित है, तोरा संबंधित है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी एनटीपीसी में पूछा हुआ है। देख रहे हैं आप एनटीपीसी का लेवल किस तरह से क्वेश्चन पूछा हुआ है। आप लोगों को ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे ना कि जो आप लोगों को कहीं भी देखने को नहीं मिलेंगे। आप लोगों को ये लगता है कि जनरली अरे पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ, तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ, ये सब क्वेश्चन आप लोगों को हमेशा पूछे जाते हैं। ये सब क्वेश्चन का आप चलन खत्म हो चुका है, अब क्वेश्चन यूनिक आ रहे हैं। और आप लोग जब एआरआरबी के पेपर देंगे ना, या एसएससी जब से टीसीएस के पेपर करा रही है, तब से आप लोग देखेंगे तो क्वेश्चन का पैटर्न पूरा चेंज हो चुका है, ठीक है ना। उसके क्वेश्चन का लेवल है वो मॉडरेट से मतलब काफी ज्यादा ऊपर हो चुका है, ठीक है ना। तो चलिए इसका राइट आंसर बताते हैं क्या हो जाएगा, तारा हो जाएगा। अब हम इसका डिटेल देख लेते हैं। यहूदियों की धर्म भाषा इब्रानी, हिब्रू और यहूदी धर्म ग्रंथ नाम तखन है, जो इब्रानी भाषा में लिखा गया है। इसे तालमुद या तोरा भी कहते हैं, याद रख लीजिएगा, इसे तालमुद या तोरा भी कहते हैं। त्रिपिटक बौद्ध धर्म से संबंधित है। ये किससे संबंधित है, त्रिपिटक बौद्ध धर्म से संबंधित है, याद रख लीजिएगा ये भी चीज त्रिपिटक धर्म से संबंधित है। इसके अंतर्गत विनय पीठ व सूतक धर्म अभिधम्म पिटक का वर्णन मिलता है, ठीक है। चलते हैं हम अगले नंबर क्वेश्चन पे। देखिए अब यहाँ से हमारा मौर्य साम्राज्य चालू हो गया। देखिए हालांकि मैं बता दूं आप लोगों के लिए, देखिए जो मौर्य साम्राज्य से मैं 500 जो क्वेश्चन कराया हूँ, प्लीज आप लोग उस वीडियोज को भी प्लीज जाकर देखिएगा, इसलिए कि उस क्वेश्चन को अगर आप अगर वहां से अगर इस क्वेश्चन को अगर कर लेते हैं, उस क्वेश्चन को मैं जितने भी क्वेश्चन कराया हूँ पच्चीस पचास मौर्य संबंधित जितने भी क्वेश्चन कराया हूँ, अगर आप उस क्वेश्चन को अगर पूरी तरह से कर लेते हैं तो आपकी मौर्य क्वेश्चन की पूरी तरह से आपको तैयार हो जाएंगे। अब हम बात करते हैं मौर्य साम्राज्य की। तो सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म के अच्छे प्रचार हेतु, मैं थोड़ा सा मौर्य साम्राज्य के बारे में आप लोगों को डिटेल बता देता हूँ।
मौर्य साम्राज्य की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा किया गया था। याद रख लीजिएगा, चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा मौर्य साम्राज्य की स्थापना किया गया। बिंदुसार इसका लड़का था, इसके, इसका लड़का जो था बिंदुसार था। बिंदुसार का लड़का कौन था? अशोक थे। अशोक से काफी ज्यादा क्वेश्चन हमको देखने को मिलते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा क्या किया गया था? नंद वंश का विनाश करने के बाद से मौर्य साम्राज्य की स्थापना किया गया था। किसकी सहायता से किया गया था, ये भी इंपॉर्टेंट बन जाता है, तो चाणक्य की सहायता से किया गया था। आगे हमसे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन है मैं आइए हम लोग करते हैं। क्या दिया है? सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म के आदेशों के प्रचार के लिए धर्म प्रचारकों को दूर दराज के स्थानों पर भेजा था ताकि लोग भगवान बुद्ध की शिक्षाओं द्वारा अपने जीवन को प्रेरित कर सकें। इन धर्म प्रचारकों में उनका पुत्र एवं पुत्री भी शामिल थे। तो बताइए इनका पुत्र पुत्री कौन शामिल थे? ये बहुत चलन में क्वेश्चन है, ये बहुत इतना टफ क्वेश्चन नहीं कर सकते क्योंकि ये क्वेश्चन सभी लोगों को पता होता है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। महेंद्र व संघमित्रा जो थे ये इनके पुत्र और पुत्री थे जिनको धर्म के प्रचार के लिए इन्होंने क्या भेजा था? ये भेजा था, ये श्रीलंका भेजा था। मैं बता दूं इसका राइट आंसर क्या था, इनके द्वारा अशोक के द्वारा कहाँ भेजा गया था? देखिए यहाँ पे दिया हुआ ये पॉइंट श्रीलंका में भेजा गया था। बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है कि श्रीलंका में अशोक के द्वारा किसको भेजा गया था, तो महेंद्र और संघमित्रा जो कि इसके पुत्र थे पुत्री थे, इसको बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए भेजा गया था। ठीक है, चलते हैं हम लोग अगले नंबर क्वेश्चन पे। अगला नंबर क्वेश्चन नंबर सिक्सटी क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा राजा संघमित्रा और महेंद्र वर्मन के पिता थे? अभी मैंने बता दिया, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अशोक। अशोक जो थे संघमित्रा एवं महेंद्र वर्मन के पिता थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, ने पूछ रहा है कौन कौन जो था ने धर्म विजया धर्म धर्मता द्वारा विजय दिए के क्या दिया है, धर्मकिता द्वारा विजय की नीति विकसित किया गया था। आइए हम इसका डिटेल देखते हैं क्या दिया हुआ है। सी अशोक, अशोक के द्वारा जो धर्म के धर्मकिता के द्वारा विजय की नीति विकसित किया गया था, किसके द्वारा किया गया था? अशोक के द्वारा किया। देखिए RRB GROUP-D में पूछा हुआ गया, ये भी आसान क्वेश्चन नहीं है, इस तरह क्वेश्चन हमको देखने को नहीं मिलते हैं। आप लोग कहीं भी किसी भी बुक को उठा लेंगे, आप लोग किसी वीडियो को उठा लेंगे, जनरली चलन वाले क्वेश्चन ही आप लोगों को देखने को मिल सकते हैं, लेकिन इस तरह के क्वेश्चन पूछे हुए क्वेश्चन है जो पूछे गए हैं, जो क्वेश्चन आपको फिर से अभी जो NTPC/GROUP-D के पेपर है पूछे जा सकते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। आइए हम थोड़ा सा डिटेल देख लेते हैं, इसका डिटेल क्या दिया हुआ है। मौर्य राजवंश में चक्रवर्ती सम्राट अशोक ने अखंड भारत की शासन शासन किया। अशोक ने धर्म विद्या धर्मकिता द्वारा विजय की नीति विकसित की और बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए कलिंग युद्ध के शांति और नरसंहार में मन युद्ध से द्रवित हो गया था। इसके बाद से देखिए भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि अशोक का जो था वो बौद्ध धर्म के तरफ दिमाग क्यों मतलब अग्रसित हो गया था। तो इसके अभी बहुत ज्यादा जो कलिंग की युद्ध हुई थी इसमें लगभग लगभग एक से डेढ़ लाख लोगों को माना जाता है कि उसमें हत्या हुई थी। उसके बाद से इनका जो अशोक का जो मतलब हृदय था वो बहुत ज़्यादा व्याकुल होने लगा था। उसके बाद इन्होंने कहा कि मैं अब बौद्ध धर्म को अपना लूंगा, मैं अब इस रास्ते रास्ते से हट जाऊंगा। उसके बाद से मैं एक तरह से एक तरह से इन्होंने सन्यासी जीवन व्यतीत करने की बात कह ली थी, लेकिन ये राजा होने की वजह से ऐसा नहीं कर पाए और इन्हों इनके द्वारा क्या किया, बौद्ध धर्म को अपना लिया गया। उसके बाद से इन्होंने प्रचार प्रसार करने लगे काफ़ी ज़्यादा बौद्ध धर्म के, और इन्होंने क्या किया कि जो भी युद्ध वगैरह होते थे उसको खत्म करने की बात करने लगे। ठीक है, चलते हैं हम लोग अगले नंबर क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन क्या दिया है, अशोक के शासनकाल में सबसे महत्वपूर्ण घटना कलिंग आधुनिक युग में किस पे विजय किया गया था, जो कि उसके जीवन की सबसे महत्वपूर्ण परिवर्तन सिद्ध हुआ। आइए हम इसका राइट आंसर देख लेते हैं। इसका राइट आंसर क्या दिया हुआ, इसका राइट आंसर दिया हुआ है डी नंबर दिया हुआ है। डी नंबर क्या दिया हुआ है? कलिंग। कलिंग की बात कर रहे हैं। कलिंग युद्ध जो था अशोक के जीवन की आखिरी युद्ध था। मैंने बताया कि उसके बाद से ही अपना ये हृदय परिवर्तन कर लिए थे। यह युद्ध कब हुआ था यह भी इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो दो सौ इकसठ ईस्वी में यह युद्ध हुआ था, ईसा पूर्व में हुआ था, सॉरी, ठीक है ना। इस युद्ध भयंकर नरसंहार होने जिसको देखकर हृदय परिवर्तन कर लिया था, ठीक है। इस युद्ध के बाद अशोक ने बौद्ध धर्म को अपना लिया था, बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार भी किया था। मैंने इसके बारे में सब कुछ के बारे में बता ही दिया। आइए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला नंबर क्वेश्चन दिया, अशोक ने पूछा रहा किस युद्ध के बाद बौद्ध उपदेशों को अपना अपना कर दिया। मैंने अभी बता ही दिया। इसका राइट आंसर क्या था? कलिंग। कलिंग के बाद अपना हृदय परिवर्तन कर लिया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है? अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रसिद्ध कलिंग युद्ध ने सम्राट अशोक को युद्ध छोड़ने और बौद्ध धर्म को अपनाने के लिए प्रेरित किया था। यह युद्ध उड़ीसा में कब लड़ा गया था? देखिए इसका राइट आंसर क्या दिया हुआ है। इसका राइट आंसर आइए हम देखते हैं क्या दिया हुआ है। इसका राइट आंसर दिया हुआ है ए दिया हुआ है, ए, ठीक है, ए अर्थात भारतीय इतिहास में कलिंग के युद्ध में प्रमुख संस्था स्थान है, ठीक है ना। ये भी पूछा जाता है कि जो भारतीय इतिहास में जो पूर्व, सबसे पूर्व की जो मतलब युद्ध मानी जाती है, सबसे नरसंहार ज़्यादा वाली युद्ध मानी जाती है, उसमें एक नाम कलिंग का युद्ध आता है, ठीक है ना। अशोक ने दो सौ अड़सठ ईस्वी पूर्व में इसे लड़ा था, ठीक है, कलिंग युद्ध। देखिए एक हम लोग जानते हैं कि आप लोग परुष्णी नदी के किनारे एक लड़ा गया था पोरस और सिकंदर के बीच में, वो युद्ध और ये युद्ध कलिंग का युद्ध, दो युद्ध जो है बहुत इंपॉर्टेंट युद्ध माने जाते हैं और इससे काफी ज्यादा क्वेश्चन आप लोगों को पेपर में देखने को मिलते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर अभी मैंने बताया कि ये भी इंपॉर्टेंट हो सकता, हो सकता है। तो दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में ये युद्ध लड़ा गया था, कलिंग का युद्ध, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद रखिएगा। चलते हैं हम लोग अगले नंबर क्वेश्चन पे। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया है? चंद्रगुप्त का पुत्र मौर्य साम्राज्य के सिंहासन पर बैठने वाला दूसरा शासक था, पूछा जा सकता है। देखिए अभी मैंने बता ही दिया, अभी मैंने बताया था कि चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा क्या किया गया था, चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा मौर्य साम्राज्य की स्थापना किया गया था। लेकिन चंद्रगुप्त मौर्य के बाद से इनके दो पुत्र थे और ये बहुत ज्यादा कंट्रडिक्शन बन जाता है। एक बिंबसार बिंदुसार दोनों था। एक हम बात करते हैं कालाशोक के बारे में, उसके समय में भी एक बिंदुसार हर एक वंश का जो था उसके द्वारा भी एक उसका पुत्र था, ठीक है ना, उसका पुत्र वो था कालाशोक, ठीक है, ठीक है, अजातशत्रु, सॉरी अजातशत्रु। लेकिन अभी हम बात करते हैं बिंदुसार के बारे में। बिंदुसार बिंबिसार दो पुत्र थे, लेकिन इसका ये छोटा पुत्र था, जानते हैं क्यों? क्योंकि वो पुत्र जो था ना, ये बहुत ही ज़्यादा मतलब अपने भोग विलास में जीवन व्यतीत कर रहा था। इसके वजह से जो ये छोटा पुत्र था इसकी हत्या कर दिया गया, उसके बाद से अब गद्दी पर बैठ गया गया, ठीक है ना। इसके द्वारा मतलब बढ़िया से अपने राज्य को चलाया गया। दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व से चंद्रगुप्त मौर्य के मरने के बाद से दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व से दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व तक इन्होंने मौर्य सिंहासन पर बैठा, ठीक है। अच्छा ये कुछ हम अदर पॉइंट को भी देख लेते हैं। क्या दिया हुआ है कि वायु पुराण में इसे भद्रसार या वरिसार कहा गया है। बिंदुसार को आजीवक संप्रदाय का अनुयायी माना जाता है। पूछा जा सकता है क्वेश्चन, आजीवक संप्रदाय का अनुयायी किसे माना जाता है? तो आजीवक संप्रदाय का जो अनुयायी माना जाता है वो किसे माना जाता है? बिंदुसार को माना जाता है। वायु पुराण में इसे भद्रसार और वरिसार भी कहा गया है। बिंदुसार को अमित्रघात के नाम से भी जाना जाता है। किसे नाम से जाना जाता है? अमित्रघात के नाम से भी जाना जाता है। इसके दरबार में यूनानी राजदूत, पूछा जा सकता है ये क्वेश्चन कि डाइमेकस किसके किसके दरबार में आया था, तो ये इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो डाइमेकस किसके दरबार में आया था? तो याद रख लीजिएगा बिंदुसार के दरबार में डाइमेकस आया था, ठीक है। बौद्ध विद्वान के ताराथन तारानाथ ने इसे 16 राज्यों का विजेता बताया था। ये भी इंपॉर्टेंट बन जाता है। देखिए मैं बता दिया ना, ये मतलब अपने राज्य को सकुशल लेकर चल रहा था, इसके द्वारा क्या किया गया था, 16 विजयों को जीता गया था। और इसी का जो पुत्र था, इसी का पुत्र जो था वो अशोक था। ठीक है, चलिए हम बता दूं कि वीडियोस मैं ज़्यादा बड़ा नहीं करता हूँ, इसमें जितने भी क्वेश्चन थे मैं सारे क्वेश्चन को डिटेल के साथ आप लोगों को बताने की कोशिश किया है। अगर मैं बता दूं कि इससे अगर आप लोगों को क्वेश्चन अगर बढ़ाने की अगर बात चलती है, अगर आपको लगता है कि इससे ज़्यादा मैं क्वेश्चन बढ़ा दूंगा तो आप लोग जितने क्वेश्चन को बढ़ाने की बात कहेंगे मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों को उतने क्वेश्चन को बढ़ाया जाए। हालांकि मैं छोटा वीडियो इसलिए रखता हूँ कि लड़कों को अभी ये ना लगे कि अभी स्टार्टिंग में किया हूँ तो ज़्यादा बड़ा वीडियोज़ कर दे रहा हूँ जिससे उन लोगों को पढ़ने में प्रॉब्लम हो सके। मैं हर वीडियोज़ के बाद डिटेल बताता हूँ, आप लोगों को वीडियोज़ देख लेंगे, आंसर देख लेंगे तो आप लोगों को ये लग जाएगा कि हाँ हाँ इसमें हमको काफ़ी ज़्यादा फायदे मिल रहा है। हालांकि जितने भी क्वेश्चन है यहाँ पे मैं सारे क्वेश्चनों को बता दूं कि किसी ना किसी एग्जाम में, चाहे जेई हो, NTPC/GROUP-D हो, एएलपी हो, पूछे हुए क्वेश्चनों का संग्रह है। तो प्लीज़ आप लोग YCT पे कंटिन्यू रहा कीजिए और YCT की जितनी भी आप लोगों को वीडियोस डाली जा रही हैं आप लोग सारे वीडियोस को देखा कीजिए। अगर आप किसी बुक्स को भी चाहते हैं तो YCT के ऑफिशियल साइट पर आप YCT के द्वारा आप विद कंपटीशन टाइम्स की किसी भी बुक्स को आप परचेज कर सकते हैं। मैं बता दूं कि आप लोगों के लिए YCT हर प्रकार की बुक्स अवेलेबल कराती है। ठीक है, अगर किसी प्रकार की प्रॉब्लम है तो आप लोग वहां से व्हाट्सएप नंबर भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर के द्वारा भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मैं एक चीज़ और भी बता दूं आप लोगों के लिए कि आप लोगों के लिए हिस्ट्री की, आप लोगों के लिए पूरे मंथ की अप्रैल की वीडियो जब अपलोड कर दी गई है, आप लोग CURRENT AFFAIRS की वीडियोस भी देख सकते हैं। ऐसे तो मैं बता दूं कि डेली बेसिस पे भी आप लोगों को CURRENT AFFAIRS की वीडियोस प्रोवाइड की जाती है, तो प्लीज़ आप लोग कंटिन्यू रहा कीजिए और उस वीडियोज़ को देखा कीजिए। और जो लोग चैनल को हमारे सब्सक्राइब नहीं किए हो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें जिससे कि नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहुँचता रहे। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू।